हेलो, कैसे हो आप लोग? आज is video में बात करते हैं heart attack के बारे में। क्या आप जानते हैं दिल के दौरे और स्ट्रोक के खतरे को सिरदर्द की सामान्य सी दवा Ecosprin tablet से कम किया जा सकता है? हाल ही में आई रिसर्च के मुताबिक ये दवा एक non steroidal anti inflammatory drug है। इस दवा के सेवन से हानिकारक खून के थक्के कम बनते हैं। ये हृदय संबंधी समस्याओं की रोकथाम के लिए उपयोग होती है, लेकिन आपको ये दवा बिना डॉक्टर की सलाह के या प्रिस्क्रिप्शन के लेने से बचना चाहिए। चलिए जानते हैं इस दवा के फायदे और नुकसान के बारे में। रिसर्च के मुताबिक Ecosprin में एस्पिरिन होता है, जिसे एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड के नाम से जाना जाता है। Ecosprin दिल के दौरे और स्ट्रोक के अलावा सिरदर्द और गठिया को भी ठीक करता है। ये एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग है जिसके सेवन से माइग्रेन, पीरियड्स क्रैम्पी, बुखार और शरीर के दर्द को दूर करने में मदद करती है। लेकिन Ecosprin अगर सावधानी से नहीं लिया जाए तो कई गंभीर समस्याओं का कारण बन सकता है। दुष्प्रभाव भी है इसके। Ecosprin बेशक फायदेमंद है, लेकिन इसके कुछ दुष्परिणाम भी हो सकते हैं, जैसे पेट संबंधी समस्या, थकान, चक्कर और कान में आवाज आना इत्यादि। Ecosprin के दुष्प्रभाव से बचने के लिए कुछ बातों का ध्यान रखें। ये दवा डॉक्टर के परामर्श के बिना नहीं लें। यदि किसी दवा से एलर्जी है तो डॉक्टर को बताएं। दवा खाने के बाद कोई रिएक्शन होता है तो डॉक्टर को तुरंत दिखाएं। खाली पेट दवा ना लें। लिवर या किडनी की प्रॉब्लम है तो डॉक्टर को बताएं। इस दवा को काटे, मसले या पानी में ना घोलें, तुरंत निगल लें। पानी का अधिक सेवन करें। गर्भावस्था में दवा ना लें। शराब का सेवन ना करें। इस दवा को डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक के अनुसार इस्तेमाल करना चाहिए। सामान्य तौर पर Ecosprin 75 tablet को खाने के साथ लेना बेहतर होता है। Ecosprin के सेवन के तुरंत बाद ये प्रभावी हो जाता है। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन के लिए बनाया गया है। इस दवा का उपयोग अपने डॉक्टर की सलाह से ही लें।